नमस्कार साथियों, आज मैं आप लोगों के लिए ऑथेंटिक मावा kala jamun की रेसिपी लेके आई हूँ, जो हलवाई बनाते हैं ना शादी ब्याह में, बिल्कुल गोल गोल ब्लैक कलर का सुंदर सुंदर सा और काटने पर एकदम रस से भरा हुआ, ये वही kala jamun की रेसिपी है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने 500 ग्राम चीनी ली है और उतना ही पानी लिया है। छः सात इलायची मैंने डाल दिया फ्लेवर के लिए और इसको बॉईल करना स्टार्ट कर दिया है। बीच बीच में जब तक चीनी मेल्ट ना हो एक दो बार ऐसे चला देना है ताकि चीनी चिपके नहीं। एक दो बार ऐसे चला देंगे और अभी मैंने फ्लेम मीडियम रखा है। अब ये उबलने लगा, चीनी मेल्ट हो गई है तो फ्लेम को मैंने हाई कर दिया। इंडक्शन का टेम्परेचर अभी 2000 है। आप गैस पर इसको हाई फ्लेम पे पका सकते हैं। चार पाँच मिनट के बाद चाशनी गाढ़ी होने लगती है। इसको बहुत गाढ़ा नहीं करना है। कैसे पता चलेगा ये चेक करके मैं आपको बताती हूँ। ये हाथ में ऐसे शहद की तरह चिपकेगा बट इसमें तार नहीं बनना चाहिए। बस इसी स्टेज पर गैस को ऑफ कर देना है। गैस को ऑफ कर दिया है और उसको ढक के साइड में रख दिया है। 75 ग्राम मैंने Paneer लिया है। ये हाफ के जी काउ मिल्क से ये Paneer मैंने बना लिया था। आप मार्केट का भी यूज़ कर सकते हैं। बस इसको अच्छे से इस तरह से नीड कर लीजिएगा। नीडिंग बहुत ज़रूरी है। ये होममेड Paneer है, काउ मिल्क से बना हुआ है, इसलिए बहुत सॉफ्ट है। दो से तीन मिनट के अंदर ये अच्छे से नीडिंग इसकी हो जाती है। इसी टाइप का टेक्सचर होना चाहिए। इसको साइड में रख देते हैं। अब ये होममेड मावा है। वन litre full cream milk से मैंने ये मावा बनाया था और इसको फ्रिज में रख दिया था। ये काफ़ी ठंडा हो गया है। अब इसकी नीडिंग करनी है। आप मार्केट से भी ले सकते हैं। लगभग ये 225 ग्राम है। इसकी नीडिंग में लगभग हाफ कप मीन्स 60 ग्राम के करीब में मैदा लगता है। अभी मैं वन फोर्थ कप ही डाल रही हूँ, मतलब हाफ क्वांटिटी डाल रही हूँ। तब तक Paneer को मैंने साइड में रख दिया है। एक बार इसको मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद एक्स्ट्रा मैदा जितनी ज़रूरत होगी उतना डालिएगा। अभी मावा काफ़ी गीला लग रहा है तो वन फोर्थ कप मैदा मैं और इसमें डालूंगी और साथ में Paneer को भी अब मिक्स कर लेंगे। सबको एक साथ अच्छे से मिला लेना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद one eighth spoon baking powder मैंने डाला है। अगर चुटकी से नापना है तो एक चुटकी या एक पिंच। बहुत ज़्यादा क्वांटिटी नहीं डालना है, नहीं तो तलते समय आपके kala jamun फटने लगेंगे। अब पाम के हेल्प से चार पाँच मिनट तक अच्छे से इसको नीड करना है। ये बहुत ज़रूरी है, तभी kala jamun के बॉल स्मूथ बनेंगे।
तीन चार मिनट तक नीडिंग के बाद ये ऑटोमेटिक और सॉफ्ट हो जाता है और इसमें से ऑयल निकलने लगता है। ये बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं होगा और बहुत ज़्यादा कड़क भी नहीं होगा, बहुत स्मूथ होगा इसका डो। एक और ट्रिक है डो को चेक करने का। एक बॉल ले लिया है मैंने, एक टुकड़ा तोड़ लिया है और हथेलियों के हेल्प से दबाते हुए इसको अच्छा सा एक चिकना सा गोला बनाना है। अगर इसमें क्रैक्स नहीं होंगे इसका मतलब है कि आपके काले जामुन का डो बिल्कुल तैयार हो गया है। ये देखिए कितना सुंदर सा गोला बन गया ना, कोई क्रैक नहीं है इसमें। थोड़े से मावा को मैंने बाउल में रख लिया है। इसमें दो बूंद रेड फूड कलर, दो बूंद ऑरेंज फूड कलर डाल दिया है। बेसिकली मुझे केसर कलर चाहिए था, वो नहीं है तो मैं केसर कलर बना रही हूँ। इसको मिक्स करके इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल के मैं स्टफिंग बनाऊंगी। आप इसकी जगह रेड फूड कलर डाल सकते हैं और गुलकंद की स्टफिंग भी कर सकते हैं। थोड़ा सा गुलाब जल डाल दिया है मैंने और कटे हुए मेवे डाल दिए हैं। अब इसको अच्छे से मिला लेना है। मिलाने के बाद इसमें थोड़ी सी शक्कर डाल देनी है। आधा चम्मच मैंने इसमें चीनी डाल दिया है। चीनी डाल के इसको मिला लेंगे और इसके छोटे-छोटे से बॉल्स बना लेने हैं। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको कलर नहीं पसंद है तो इसको रेसिपी से हटा दीजिएगा। सिंपल ड्राई फ्रूट्स को भी आप स्टफ़ कर सकते हैं। ये हलवाई का लुक देने के लिए मैंने ये सब किया है। एक बड़ा सा मावा का बॉल लिया है और उसके अंदर में ये स्टफिंग को डाल दी है। साइड से थोड़ा सा पुश करते हुए मैंने एजेस को सील कर दिया है। अब इसको गोला बना लेंगे। स्टफ मावा बॉल तैयार हो गया तलने के लिए। हलवाई वाले जो काला जामुन होते हैं ना, थोड़े बड़े-बड़े होते हैं, इसीलिए मैंने इसको थोड़ा बड़ा-बड़ा रखा है। साइज़ आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा रख सकते हैं। ये बिल्कुल शादियों में जैसा मिलता है ना बड़ा-बड़ा सा काला जामुन, ये वही बनाया मैंने। घी को मैंने गुनगुना गरम कर लिया है। गुलाब जामुन या काला जामुन तलने के लिए घी की क्वांटिटी हमेशा थोड़ा ज़्यादा रखिएगा, तभी वो गोल गोल बनेंगे, नहीं तो वो चपटे हो जाएंगे। और हमेशा धीमी आंच पर सेकना है और बीच बीच में बस स्पून से ऑयल को हिला देना है। ओवर क्राउडेड बिल्कुल नहीं करना है, मतलब बहुत ज़्यादा बॉल्स एक बार में नहीं डालने हैं। जितनी बड़ी कढ़ाई है उसी के हिसाब से ही आप बॉल्स को एक बार में डालिएगा, फिर सेकंड बैच में तलिएगा। इससे बॉल ईजिली घूम घूम के अच्छे से सिक सकेंगे, चारों तरफ से इवन कलर आएगा। जैसे कि आप देख रहे होंगे बॉल खुद ब खुद घूम जा रहा है और अच्छे से सिक रहा है धीमी आंच पे। बीच बीच में मैं ऑयल को बस थोड़ा सा हिला दे रही हूँ।
दस बारह मिनट तक धीमी आंच पर पकने के बाद ये अच्छे से इसमें कलर आने लगता है, मतलब ये सिक जाता है। अगर गुलाब जामुन बनाना हो तो इस स्टेज पर आप इसको निकाल के चीनी की चाशनी में डाल सकते हैं। अगर kala jamun बनाना हो तो थोड़ी देर के लिए और इसमें रहने दीजिएगा ताकि और डार्क कलर आ सके। ट्वेंटी मिनट्स हो चुके हैं और हमारे kala jamun भी सिक के तैयार हो गया है। इसको गरम चाशनी में मैंने रख दिया है और ढक करके चार पाँच घंटे इसको सोख होने देना है, डिस्टर्ब नहीं करना है। ओवरनाइट रखेंगे और अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये देखिए ओवरनाइट मैंने रखा था और कितने फूल के ये बड़े-बड़े हो गए हैं। इसने कितना रस को अपने Sugar syrup को एब्जॉर्ब कर लिया है। कट करके मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ। काफ़ी सॉफ्ट है तो मैं केयरफुली कट कर रही हूँ ताकि ये टूट के बिखर ना जाए। ये देखिए बिल्कुल हलवाई जैसा टेक्सचर है ना, वैसे ही अंदर में जाले हैं, वैसा ही कलर है, वैसे ही जूसी है। तो इस ब्लैक ब्यूटी को मैंने गोल्डन पेपर कप में रख दिया है। ये कितना खूबसूरत लग रहा है ना। तो kala jamun बनाते समय कुछ बातों का हमेशा ख्याल रखिएगा। ज़्यादा बेकिंग पाउडर नहीं डालना है, डो को अच्छे से नीड करना है, डो ज़्यादा कड़क भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए। और kala jamun तलते समय गैस का फ्लेम एकदम लो होना चाहिए, धीमी आंच पर उसको तलना है। तो अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.